नमस्कार दोस्तों, ये रातू किला का मुख्य द्वार का रास्ता है और इसी रास्ते के माध्यम से हम मुख्य द्वार में पहुंचेंगे। और ये मुख्य द्वार का भव्य सा बना हुआ दरवाज़ा है और इसी दरवाजे के माध्यम से हम लोग अभी रातू किला में प्रवेश करेंगे। और अभी हम लोग प्रवेश कर चुके हैं। रातू किला के अंदर का ये नज़ारा है, आप देखेंगे इसकी काफ़ी ऊंची दीवारें हैं और ये दीवारें की चौड़ाई लगभग 20 इंची का है, हो शायद उससे ज़्यादा भी है, क्योंकि इनकी गहराई काफ़ी ऊंची है, जिसके वजह से आपको मैं एग्जैक्ट नहीं बता पाऊंगा। लेकिन दशहरा पर्व के शुभ अवसर पर ये किला की दरवाजे को खोल दिया गया है आम श्रद्धालुओं के लिए और ये श्रद्धालु यहाँ पर आए हुए हैं। और आप देखेंगे कि इसके अंदर में कितनी बड़ी क्षेत्र में रातू का किला यहाँ पर है और इस किला के अंदर में काफ़ी बड़ा जगह है और इस जगह के आंगन में ये कुआं है और इस कुआं का भी बहुत कुछ इतिहास है। दोस्तों, जब आज से कबल कुछ साल पहले जब बोरिंग नहीं हुआ करते थे तो लोग कुआं का इस्तेमाल करते थे और इस हवेली के अंदर में ये बड़ी सी कुआं का आज भी पानी बिल्कुल साफ है। लोग आज भी इस कुआं का पानी पीते हैं और पानी को बाहर निकालने के लिए ये घिरनी का इस्तेमाल किया जाता था। आप इस किला के अंदर की ये भव्य मेहराब को जब देखेंगे, इनकी आर्किटेक्चर को देखेंगे तो आपको यकीनन वो इतिहास याद हो जाएगी जो रातू किला में संयोजय हुआ है। दोस्तों, इस किला में बड़ी बड़ी दीवारें हैं, कितने दरवाजे, कितनी खिड़कियां हैं हम नहीं बता सकते, क्योंकि इसके अंदर में गिनना फिलहाल मेरे वश का बात नहीं है। दोस्तों, पूर्वजों का मानना है कि ये इतिहास बहुत खास है। दोस्तों, फिलहाल हम लोग अभी दशहरा पर्व के शुभ अवसर पर यहाँ पर मौजूद है और इसलिए मैं आपको थोड़ी सी इसकी कुछ इतिहास को बताना चाहता हूँ कि रातू किला में दुर्गा पूजा का इतिहास लगभग 176 वर्ष पुराना है। यहाँ दुर्गा पूजा प्रथम महाराजा फनी मुकुट राय के शासनकाल से मनाई जाती है। फनी मुकुट राय सर्वप्रथम कलश स्थापना कर दुर्गा पूजा करते थे। वे शक्ति के उपासक थे, इसीलिए माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए माँ को काड़ा और बकरे की बलि दी जाती थी और अभी भी दी जाती है। यह प्रथा यहाँ आज भी कायम है। वर्तमान में रातू किला की महाराजा गढ़ के रूप में जाना जाता है। रातू किला में महाराजा उदय प्रताप नाथ शाहदेव द्वारा मां की प्रतिमा स्थापित कर मूर्ति पूजा की शुरुआत हुई, जो आज भी कायम है। महाराजा चिंतामणि शरण नाथ शाहदेव और उनके पुत्र स्वर्गीय युवराज गोपाल शरणनाथ शाहदेव।
के बाद महाराजा की बड़ी बेटी माधुरी मंजरी देवी के नेतृत्व में पूजा प्रथा जारी रखी गई है। Ratu किला में माँ दुर्गा पूजा नंदकेश्वर बंगला मत से की जाती है। राज पुरोहित भोला शंकर मिश्र ने इस मामले को लेकर बताया कि इस पूजन विधि में उदया तिथि का विशेष महत्व होता है। इस पूजा की कुल देवी चिंतामणि की भी पूजा की जाती है। राज पुरोहित ने कहा कि महाअष्टमी की रात संधि पूजा के आगे और पीछे का 15-15 मिनट पुण्य काल होता है। इस समय में माँ का जप आराधना करने से अन्य दिनों की अपेक्षा कई गुना अधिक की फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अब आपको हम इस किले की आ, ये पीछे के हिस्सा है, चूँकि स्वर्गीय गोपाल शरणनाथ सहदेव जब जीवित थे तो उनको पक्षियों से, जानवरों से बहुत प्यार था और इसलिए ये बाग बगीचा बनाया गया था। यह हवेली के पीछे की हिस्सा है और इस हिस्से में पक्षियों को रखने के लिए यहाँ पर ये जाली से बनाया हुआ पिंजरा है और इसमें अभी भी कुछ पक्षियाँ मौजूद है, लेकिन खैर इनका देखभाल नहीं होने के कारण जितने पक्षियाँ पहले हुआ करते थे अब उनकी तुलना में यहाँ पक्षियाँ अब कुछ कम हो गई है। जैसा कि मैं आपको दिखा रहा था कि यहाँ पर एक पीले रंग की तोता है जिसको देखने के लिए लोग यहाँ पर आए हुए श्रद्धालु। अब आपको जहाँ पर भीड़ दिखाई दे रही है, ये गोपाल शरणनाथ सहदेव को पहाड़ों से बहुत लगाव था, इसलिए उन्होंने आर्टिफिशियल पहाड़ भी बनवाई थी और यही पहाड़ को लोग अभी देखने के लिए वहाँ पर श्रद्धालु गए हुए हैं। अब आपको हम इस किला की बाहर की नज़ारा को दिखाते हैं और इसी मुख्य द्वार के माध्यम से हम लोग बाहर आ गए हैं। और ये Ratu किला का जो बाहर में बड़े से मैदान है, उसी मैदान में ये दशहरा का मेला लगा हुआ है, जिसमें हर प्रकार के दुकानदार यहाँ पर मौजूद है। आप देख रहे हैं कि सिंदूर वाले भाई साहब है और यहाँ पर कुछ स्टॉल लगे हुए जिसमें बैग, कुछ सामानें हैं, बेल्ट है, मतलब ढेर सारी ऐसे स्टॉलें लगाए गए हैं और लोग यहाँ पर काफ़ी आसपास का स्थानीय लोग भी इस दशहरा पर्व में वक्त निकाल कर आते हैं और इस इतिहास में वो भी अपनी उपस्थिति दर्ज करते हैं। आप देख रहे हैं कि बच्चों को खेलने के लिए कुछ खिलौने हैं जो कि प्लास्टिक की बने हुए हैं और जगह-जगह पर स्टॉलों में इतनी खूबसूरत अंदाज से सजाया हुआ है तमाम स्टॉलों को और बीच में रास्ता बनाई गई है ताकि जो भी यहाँ के श्रद्धालु है, इस मेला में जो भी देखने के लिए आए, उन तमाम लोगों को यहाँ पर घूम घूम के देखने का मौका मिले। आप देख रहे हैं कि मिठाइयों की यहाँ पर जगह जगह पर कई स्टोरें लगाई गई हैं। चूँकि जब यहाँ पर मेला देखने के लिए जो भी श्रद्धालु आते हैं, यहाँ से कुछ पसंदीदा मिठाइयाँ लेकर जाते हैं। आप देख रहे हैं कि कुछ भाई साहब यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश मिठाइयाँ बनाने का, पकाने का काम कर रहे हैं। अब देखेंगे कि प्लास्टिक के कुछ कुछ सामान यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर लोग आ रहे हैं अपने घर के लिए, बच्चे के लिए कुछ कुछ खिलौने ले जा रहे हैं। चूड़ियाँ की दुकानें यहाँ पर काफ़ी संख्या में लगी हुई है और यहाँ पर ये बच्चे बहुत ही खूबसूरत अंदाज से बिल्कुल हैप्पीनेस होके इस जंपिंग वाले में खेल रहे। देखिए आप बच्चे के लिए कुछ यहाँ पर घूमने के लिए ढेर सारे झुलवे लगे हुए हैं और इसमें देखिए बच्चे बिल्कुल आके खुश मिजाज होके बच्चे इस मेला में झूल रहे हैं और इस इतिहास में अपनी उपस्थिति दर्ज कर रहे हैं। बच्चे कुछ स्लीपर के माध्यम से बिल्कुल ही आनंदमय होके ऊपर में जाके नीचे स्लीप कर रहे हैं। सभी के चेहरे पर बिल्कुल मुस्कान झलक रही है। ये वही बच्चे हैं जो आपकी घर को खुशियाँ से भर देते हैं और यही बच्चे को आप जब मेला में ले जाते हैं तो तरह-तरह के झूले और आर्टिफिशियल जो भी खिलौने होते हैं उन तमाम खिलौने इन बच्चों को देते हैं। और यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ ड्रैगन यहाँ पर है, ये ड्रैगन है और इस ड्रैगन में यहाँ की बच्चे के साथ-साथ कुछ जवान लोग भी बिल्कुल इस ड्रैगन का आनंद ले रहे हैं, जो कि बहुत ही खास है और खुशी के पल यहाँ पर वो बिता रहे हैं अपने परिवार के साथ, अपने बच्चे के साथ, जो कि काफ़ी खूबसूरत लगता है। यही सब तो मेला का आनंदमय वो पल होता है जिसको कि आप भुला नहीं पाते हैं। वो स्टूलें जो सामान आपको दुकानें में नहीं मिलती, वो काफ़ी सस्ती सामानें आपको इस मेला में मिल जाती है, जिसके वजह से लोग मेला में खरीदारी करना पसंद करते हैं, क्योंकि उनके पास खरीदने के लिए विकल्प ढेर सारा होते हैं, कई स्टॉलें होते हैं और उस स्टॉल के माध्यम से जाके आप अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने के लिए कितने सामग्रियाँ खरीद सकते हैं। और इसीलिए लोग यहाँ पर खास करके गांव देहात के इलाकों में इस प्रकार की जब मेला लगती है, लोग वहाँ पर उमड़ पड़ते हैं। और यहाँ पर ठंडी मौसम है, कतारियों का भी यहाँ पर भीड़ लगा हुआ है और यहाँ पर लोग कतारी खरीदने के लिए बिल्कुल ढेर संख्या में यहाँ पर मौजूद है। अब धीरे-धीरे शाम का वक्त हो रहा है, इसलिए कुछ श्रद्धालु अब अपने घर की ओर भी प्रस्थान कर रहे हैं। अगर आपको देखेंगे अभी भी स्टॉल इतना ज़बरदस्त भीड़ है, क्योंकि आखिरी वक्त में सभी लोग कुछ ना कुछ अपने घर के लिए खरीदना चाहते हैं, उस इतिहास में अपना उपस्थिति दर्ज करना चाहते हैं। और शाम का वक्त इस किला को बिल्कुल लड़ियों से सजाया गया है।
दोस्तों the u2 blog को देखने के लिए धन्यवाद।